Hello friends, इस video में हम learn how to read English phonetically का lesson 26 करेंगे। ये लेसन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस लेसन में हम दो लेटर करेंगे और इन दो लेटर्स की साउंड में कुछ लोगों को काफ़ी कंफ्यूजन रहता है और इस video में काफ़ी साइट वर्ड भी रहेंगे और जो कईयों को Q और W के साउंड में जो कंफ्यूजन रहता है वो कंफ्यूजन भी आपका इसके बाद क्लियर हो जाएगा। तो इस लेसन की आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा और अगर ये video आपको यूजफुल लगे तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना और बेल बटन को भी जरूर प्रेस करना, इससे आपको मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मैं जो W और Q words की जो रिजल्टिंग साउंड रहती है उससे समवट सिमिलर कराऊंगी। मैं क्या कहना चाह रही हूँ, देखिए मैं आपको एग्जाम्पल देके बताती हूँ। देखिए Q sound होती है कू और W sound होती है वू। अब लोग क्या करते हैं, मीन्स कई जो लोग क्या करते हैं साउंड में कि कू साउंड के साथ जो अह लगा देते कुह, बट मैं जो है ये वाली साउंड नहीं कराऊंगी क्योंकि जो रिजल्टिंग साउंड रहती है Q और वू वर्ड्स की वो इस तरीके से नहीं रहती है। अभी मैं आपको देखिए साउंड से और एज इन एग्जाम्पल करके बताती हूँ। Q sound कू। अब एक और चीज मैं आपको बता देती हूँ कि Q से रिलेटेड और Q से स्टार्ट होने वाले जो भी वर्ड्स हैं उन सब में most of the time means 90 से अबव परसेंट में आपको जो है Q के साथ U मिलेगा। शायद ही आपको मीन्स बहुत ही कम ऐसे वर्ड देखने को मिलेंगे जिसमें जो है U के साथ आपका कॉम्बिनेशन नहीं रहेगा। तो Q U की साउंड को हम मिला के Q U को, को हम क्या बोलेंगे, Q U sound कू कू। किस तरीके से हम अह साउंड का यूज नहीं करेंगे, एच नहीं करेंगे, हम डबल ओ का यूज करेंगे, ऊ, के डबल ओ कू, Q sound कू। ऐसे ही हमारी W की साउंड क्या रहेगी, W sound वू वू, Q sound कू एज इन कू ई क्वीन। अब देखिए इसकी जो एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन है Q U double E N की क्वीन है। अगर आप अह वाले लेके चलेंगे कुह इन तो जो है इसकी अच्छे से आप प्रोनाउंशिएट नहीं कर पाएंगे। तो इसको जो है आप कू साउंड लेके चलिए, Q sound कू एज इन कू ई क्वीन, कू ई ख quick, कू एस्ट quest. W sound है वू एज इन वू ई विन, वू आई वू हाई, वू ई श विश। देखिए W के साउंड के लिए भी मैं आपको ये एडवाइस करूंगी कि जो W से बनने वाले मोस्ट ऑफ the words हैं वो उनको आप as a sight word learn कीजिए। कईयों की साउंड भी होती है, फिर भी मैं कहूंगी एज ए साइट वर्ड। अभी मैं आपको वर्ड कराऊंगी वहां पर बताऊंगी, क्योंकि W से बनने वाले वर्ड काफी यूज होते हैं, मीन्स स्पेशल क्वेश्चनिंग में वेयर, why, when, तो उनको आप as a sight word use करेंगे तो उनकी बेटर प्रोनाउंसिएशन कर पाएंगे। अगर सेपरेट साउंड डिकोड करके चलेंगे तो वो एग्जैक्ट जो प्रोनाउंसिएशन है वो नहीं हो पाएगी। तो चलिए सबसे पहले Q के वर्ड्स करते हैं। Q sound कू, Q est quest quest. Q E quick quick quest quick. Next आपका इस वर्ड में जो है आई की साउंड लॉन्ग आई रहेगी। कु आई क्वाइट, क्योंकि ई साइलेंट है तो आई की साउंड यहाँ पे जो है आई हो जाएगी, आपका एडवांस कोर्स में आएगा। कु आई क्वाइट। ए कु ई equip equip quiet equip. Next आपका कु ई ख ई quickly quickly. कु ई ट quilt quickly quilt. S कु ई ड squid squid. S कु ई n t squint squid squint. Q के सेंटेंसेस हैं आई टी इट, इसको आप as a sight word learn करेंगे, ऐसे इसकी साउंड भी है it it is S O so as a sight word. कु I quiet in there, there मैंने आपका जो है प्रीवियस लेसन में एक साइट वर्ड बताया है there, it is so quiet in there. The at that, that as a sight word भी आप यूज कर सकते हैं, बट ये भी नेक्स्ट आपका जो है एडवांस कोर्स में आएगा। टी एस साउंड टू होती है, वॉइस और अनवॉइस। यहाँ पे द एट दैट कु ई ड squid is so कु ई quick, that squid is so quick. कु ई ख ई quickly. We must must go quickly we must go. तो ये तो थे आपके क्यू के वर्ड्स एंड सेंटेंसेस। अब हम डब्ल्यू के करेंगे। डब्ल्यू साउंड वू, वू के वर्ड्स हैं वू ई वू इन विन, वू ओ वॉन। अब देखिए जो डब्ल्यू वाले वर्ड्स हैं इनको आप डायरेक्ट लर्न करेंगे क्योंकि काफी टाइम यूज होते हैं, और as a sight word learn करेंगे तो बेटर रहेगा, फ्लुएंसी में भी अच्छे से काम आएंगे। बाकी एक बार मैं इनकी साउंड भी बोल के बता देती हूँ। वू ए when, W H को आप एज ए यहाँ पे एक यूनिट भी ले सकते हैं। वू वू एट वैट, वू एयर वेयर। तो मेरी एडवाइस ये है कि इन तीनों को आप as a sight word learn कीजिए। W H E N together makes when, what, where.
W A N T, went. अब देखिए इसमें भी कई लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि यहाँ पे ए आ जाए, जब ए आ जाता है तो वांट होता है, आई वांट। यहाँ पे वेंट है, she went, he went. W ent went. W A N D went. W I Y went, want, why. देखिए डब्ल्यू ई को भी आप एज ए साइट वर्ड लर्न करेंगे। डब्ल्यू ई वी वू, नेक्स्ट है W E will, we will. अब इन दोनों वर्ड्स में भी अच्छे से आपको डिफरेंस समझना है। यहाँ पे जो है एक ही लेटर का डिफरेंस है, ई एंड ए का। W A well, well. A double L मैंने आपको एज ए साइट वर्ड बताया था प्रीवियस लेसन में। A double L all, W all, wall, this well, this wall, well, wall. W के सेंटेंसेस हैं I W ant want to W E N win, I want to win. Where d id did the W S wasp F I fly to, where did the wasp fly to. When W E will we start start, when will we start. Next है W I Y K and can't we F I fly in the sky sky, why can't we fly in the sky. तो ये थे आज के वर्ड्स एंड सेंटेंसेस Q और डब्ल्यू के लिए। Q और डब्ल्यू की साउंड मैंने आपको जैसे बताया स्टार्टिंग में काफ़ी कंफ्यूजन रहता है, तो इनको आप अच्छे से कीजिएगा। मैंने जो ये दो लेटर एक ही लेसन में इसलिए कराए हैं क्योंकि इन दोनों लेटर्स की साउंड में काफ़ी कंफ्यूजन रहता है। आप चाहें तो एक ही टाइम पे अपने बच्चे को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, नहीं तो एक एक लेसन करके भी कर सकते हैं। मीन्स Q की साउंड को आप एज ए वन लेसन ले सकते हैं और डब्ल्यू की साउंड को आप एज ए नेक्स्ट लेसन ले सकते हैं। जैसा भी आपको ठीक लगे आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग जो है बच्चे को टीच कर सकते हैं। बट पहले आपको मीन्स जो भी बच्चे को करा रहा है उसको जो है डिफरेंस, उसको जो है कंसेप्ट अच्छे से समझना होगा। इतना ही। तो ये तो था आज का लेसन। इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो आपको यूजफुल लगे तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करना और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर जरूर करना। Bye bye, thank you.